तो फ्रेंड्स, आपने देखा कि कैसे आप इजीली कोई भी टेक्स्ट को एज watermark ऐड कर सकते हो वीडियो में। Hello friends, this is aradhyapiyali. आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ Openshot Video एडिटर में कैसे आप text watermark ऐड कर सकते हो। मैंने अपने एक प्रीवियस वीडियो में आपको बताया था कैसे हम चैनल का logo video में डाल सकते हैं यूजिंग OpenShot. मैं आज आपको टेक्स्ट को कैसे watermark की तरह हम वीडियो में ऐड कर सकते हैं बताने जा रही हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पे एक वीडियो को इंपोर्ट कर लिया है, आइए उसे हम टाइमलाइन पे ले आते हैं। यहाँ देखिए सिर्फ दो ही ट्रैक हैं, हमें उस वीडियो को लोअर वाले ट्रैक में रखना है। मैं आपको एक बार वीडियो को चला के दिखा रही हूँ कि इसमें अभी कोई भी watermark नहीं है। फ्रेंड्स, आप देख ही सकते हैं कि इस वीडियो में अभी कोई भी watermark नहीं है। अब हम टाइटल पे जाएंगे, टाइटल पे क्लिक करेंगे और यहाँ से हम एक टाइटल को चूज़ कर लेते हैं। फ्रेंड्स, आप यहाँ पे टाइटल की जगह पे वो लिखें जो आपको एज ए watermark चाहिए। तो मैं यहाँ पे अपना चैनल का नाम लिख रही हूँ। आप यहाँ पे फॉन्ट चेंज कर सकते हैं और साइज़, फॉन्ट का साइज़ भी आप चाहे तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। और फॉन्ट का टेक्स्ट के साथ साथ आप उसका कलर भी चेंज कर सकते हैं। मैं वाइट चूज़ कर रही हूँ। अब मैं इसे सेव कर रही हूँ। फ्रेंड्स देखिए, मेरी फ़ाइल यहाँ पे आ गई है। ये as S V G file save हुई है। मैं उसको अपने टाइमलाइन पे ले आती हूँ। अब मुझे दोनों का, इस फाइल का और इस वीडियो का लेंथ जो है सेम रखना है। तो आप इस तरीके से ड्रैग करोगे, आप इसकी लेंथ करीब करीब सेम रख सकते हो, या तो फिर इस फाइल को आप थोड़ा सा खींच के then इसको राइट क्लिक करें, स्लाइस करें एंड कीप लेफ्ट। अब देखिए दोनों की लेंथ जो है बिल्कुल सेम हो गई है। फ्रेंड्स ये देखिए, ये मेरा text watermark जो है ये थोड़ा प्रोमिनेंट हो गया है वीडियो के हिसाब से। जो watermark होते हैं वो काफ़ी सी थ्रू और हल्के होते हैं, तो मैं इसे थोड़ा कम प्रोमिनेंट बनाने की कोशिश करती हूँ। पहले मैं फाइल पे क्लिक करूँगी, देन राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ में। अब हम यहाँ अल्फ़ा टैब में जाएंगे। अल्फ़ा टैब में जो डायमेंशन दिए हुए हैं, यहाँ पे जो वैल्यू है उसको हम आ, थोड़ा कम कर लेते हैं। मैं वन की जगह पे ज़ीरो पॉइंट फाइव ज़ीरो से शुरू करती हूँ वैल्यू को। फ्रेंड्स देखिए, ये जो टेक्स्ट लोगो है ये काफ़ी हल्का और सी थ्रू हो गया है। मैं इससे सेटिस्फाइड हूँ। मैं इसे ही as a final text logo की तरह यूज़ करने जा रही हूँ। अब मुझे मेरा लोगो बीच में तो नहीं चाहिए, तो मुझे इसको इसके सही लोकेशन में लेके जाना है। फाइल के ऊपर क्लिक करके फाइल को सिलेक्ट करें और राइट क्लिक करके ट्रांसफॉर्म को क्लिक कर लें। फिर आप स्केल एक्स और स्केल वाई में वैल्यू को एडजस्ट कर लें। मैं यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट सेवन ज़ीरो कर रही हूँ। मैं लोगों के साइज़ को थोड़ा इंक्रीज़ करना चाहती हूँ। मैंने दोनों ही scale X and scale Y में ज़ीरो पॉइंट एट ज़ीरो वैल्यू डाला है। अब देखिए फ्रेंड्स, आप इसको ड्रैग करके जहाँ चाहे वहाँ प्लेस कर सकते हैं। हम एक बार अपनी वीडियो को प्ले करके देख लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये रही हमारी टेक्स्ट लोगो। आप देख सकते हो मेरा लोगो लग गया है। मैं एक बार वीडियो को एक्सपोर्ट कर लेती हूँ ताकि मैं ये चीज़ हम इसको ठीक से अच्छे से देख सकें। तो ये देखिए फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, आपने देखा कि कैसे आप इजीली कोई भी टेक्स्ट को एज watermark ऐड कर सकते हो वीडियो में। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और और उसे शेयर करें। बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि आपको मेरा वीडियो सबसे पहले दिखे और आप सब्सक्राइब भी कर लें मेरे चैनल को। तो फ्रेंड्स, आज इतना ही। मैं आपसे फिर मिलती हूँ अगले वीडियो पर। तब तक stay healthy and safe. Thank you.